कौशांबी की चायल सीट से सपा विधायक पूजा पाल बसपा और सपा के बाद अब भाजपा में जाने की तैयारी में है। सूत्रों की माने तो वो इसी सप्ताह सपा से रिश्ता तोड़ भाजपा की सदस्यता ग्रहण कर सकती हैं। टीवी नाइन के संवाददाता से हुई एक्सक्लूसिव बातचीत में पूजा पाल के करीबी ने खुद इस बात की पुष्टि की है। अब आपको शब्दशः बताते हैं पूजा पाल के करीबी ने हमारे संवाददाता से क्या बातें कही। यूपी में सात अगस्त से शुरू हो रहे विधानसभा के मानसून सत्र से पहले पूजा बीजेपी में शामिल हो जाएंगी। पूजा पाल पिछले तीन दिनों से दिल्ली में है। दिल्ली में बीजेपी के कई नेताओं से उन्होंने मुलाकात भी की है। पूजा पाल दो से तीन दिनों के अंदर ही इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल होंगी। डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक की इस पाला बदल में अहम भूमिका रही है। बीजेपी उन्हें एम एल सी बना सकती है या फिर किसी निगम या आयोग की जिम्मेदारी दे सकती है। आपको बता दें कि पूजा पाल इससे पहले भी दो बार बी एस पी के टिकट पर विधायक रह चुकी हैं। प्रयागराज की शहर पश्चिम सीट पर पूजा पाल दो हज़ार बारह में माफिया अतीक अहमद और दो हज़ार सात में उसके भाई अशरफ को हराकर विधायक चुनी गई थी। दरअसल पूजा पाल के विधायक पति राजू पाल की हत्या के बाद पूजा पाल पहली बार साल दो हज़ार पाँच में राजनीतिक अखाड़े में आई थी। उस समय बसपा प्रमुख मायावती ने पूजा पाल को बसपा से टिकट दिया और पूजा पाल पहली बार विधायक चुनी गई थी। राजू पाल की हत्या का आरोप माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ पर लगा था। पूजा पाल के करीबियों का दावा है कि योगी सरकार ने माफिया अतीक अहमद और उसके गैंग के खिलाफ जिस तरह से सख्त कार्रवाई की है, उससे प्रभावित होकर ही पूजा पाल बीजेपी में शामिल हो रही हैं। हालांकि पूजा पाल ने तीन दिनों पहले ट्वीट कर समाजवादी पार्टी छोड़ने की खबरों को बेबुनियाद बताया था। पूजा पाल के साथ प्रयागराज मंडल के कुछ अन्य सपा विधायकों के भी पार्टी छोड़ने की उस समय चर्चा थी। सूत्रों के मुताबिक पूजा पाल फिलहाल अकेले ही सपा छोड़कर बीजेपी में शामिल होने जा रही हैं। पूजा पाल साक्षी महाराज की उन्नाव सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन सूत्रों से जानकारी मिली है कि बीजेपी उन्हें एम एल सी बना सकती है या फिर किसी निगम या आयोग की जिम्मेदारी दे सकती है। दारा सिंह चौहान के बाद समाजवादी पार्टी के एक और विधायक के इस्तीफे से अखिलेश यादव को बड़ा झटका लग सकता है।